नमस्कार, स्वागत है आपका एक छोटे से ब्रेक के बाद। अभी मैं जिस फिल्म के बारे में बात करने जा रहा हूं उसका अभी जस्ट ट्रेलर रिलीज किया है। फिल्म का नाम है anukta. फिल्म में sampath raj हैं, anu prabhakar हैं, Karthik Attavar हैं, sangeetha bhat है और ये फिल्म जो है मुझे बहुत प्रॉमिसिंग लग रही है। ये फिल्म ब्लॉकबस्टर होने वाली फिल्म नहीं है। ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जो एक निश ऑडियंस के लिए है, एक ख़ास तरह की ऑडियंस जिसे ख़ास तरह की फिल्म पसंद आती है, ये उसके लिए है और ये फिल्म उस ऑडियंस को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। अब मैं इतने दावे के साथ ये बात इसलिए कह सकता हूं क्योंकि मैं उस तरह की ऑडियंस का एक हिस्सा हूं। मुझे भी ऐसी फिल्में जिसमें कुछ इंट्रीग हो, एक murder mystery हो, एक अजीब सा जो है मिस्टीरियस माहौल हो, कुछ ऐसे कैरेक्टर हों जिनको कि आप पूरी तरह डिफाइन न कर पाएं कि वो अच्छे हैं या बुरे हैं, इस तरह की अगर कोई फिल्म मेरे सामने आती है तो मुझे बहुत अच्छी लगती है। एक इसी तरह की फिल्म काफ़ी दार काफ़ी साल पहले जो है बी आर चोपड़ा साहब ने बनाई थी, धुंध नाम था फिल्म का, बड़ी अच्छी फिल्म थी। आप किसी भी एक कैरेक्टर को कैच नहीं कर पाते हैं ये करते हुए कि वो कैरेक्टर अच्छा है या बुरा, लास्ट तक। कुछ इसी किस्म का यहां पर है। मैं लीड एक्टर sampath raj जो है उनके बारे में बताता हूं। नॉर्थ की ऑडियंस के लिए बहुत ही कॉमन फेस है। जी नहीं, उन्होंने आज तक एक भी हिंदी फिल्म में काम नहीं किया, लेकिन उनकी काम की गई न जाने कितनी तेलुगु फिल्में हैं जिनके कई मिलियन व्यूज हो चुके हैं यूट्यूब के ऊपर। वैसी परिस्थिति में जब आप एक इतने वेल नोन फेस को लेकर के आते हैं एक फिल्म के अंदर, तो थोड़ा सा ऑडियंस के साथ कनेक्ट भी मिलता है। आ, काफ़ी मंझे हुए एक्टर हैं, चाहे वो अच्छा रोल करें या बुरा रोल करें। बुरा मतलब यहाँ अच्छे या बुरे रोल से मेरा तात्पर्य है, चाहे वो अच्छे आदमी का रोल करें या बुरे आदमी का रोल करें, वो हर जगह पर अपने आप को फिट कर लेते हैं। एक बड़ी बात क्या है उनके अंदर कि उनके चेहरे पर एक मासूमियत है, उनके चेहरे पर एक रोब है, उनके चेहरे पर एक जेंटलमैननेस है। और जब वो जेंटलमैननेस के ऊपर से मास्क उठता है, जब वो विलन का रोल अक्सर हाँ जो क्या करते हैं, जब उस जेंटलमैननेस के ऊपर से जब एक वो चेहरे पर से नकाब हटता है तो लोग हमेशा उस चीज को देख करके थोड़े से हतप्रभ रहते हैं। हालांकि मालूम रहता है कि sampath raj हैं तो विलन ही होंगे, लेकिन जब वो कभी भी वो एक उस माहौल से बदलते हैं, जब उनके चेहरे पर अचानक बहुत ही सॉफ्ट से इमोशन के बदले अचानक एक बहुत कड़ा और बहुत ही विलनिश इमोशन आता है, चेहरे का आप पूरी पर्सनैलिटी को बदलते हुए देख सकते हैं। इतने मंझे हुए एक्टर हैं।
और इस फिल्म में भी जो अभी तक मुझे देखने मिला है, बहुत अच्छे से उन्होंने अपने कैरेक्टर को शेड किया है। कहानी एक murder mystery है, एक कहा जाए तो कोल्ड केस। कोल्ड केस का अर्थ होता है एक ऐसा केस जो कि काफ़ी साल पहले दर्ज किया गया हो और अब ठंडे बस्ते में डाल दिया गया हो कि चलिए अब इसको कोई आदमी क्या देखेगा, अब ये तो सॉल्व होने वाला नहीं है। और उस तरह का एक ठंडे बस्ते में, यानी कि एक कोल्ड बैग में डाला हुआ कोल्ड केस जो है, जब बाहर निकल करके दोबारा सॉल्व होने लगता है, सारी चीज़ें मिट चुकी हैं, कोई भी सबूत नहीं बचा है, सबूत दशकों से वहां पड़ा हुआ हो सकता है कि ख़त्म हो गया हो, चला गया हो, तमाम तरह की चीज़ें, और उसके बाद आप उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। वो एक अपने आप में बड़ा अच्छा सेटअप होता है फिल्म के लिए। अब आते हैं, एक इसमें है देवकोला डांस करके कुछ है, मैं बहुत ज़्यादा कल्चरल तो उसके बारे में जानता नहीं हूं, लेकिन इस फिल्म में कहीं वो एक बड़ा पिविटल रोल करता है। इसी को मेरे ख्याल से भूत कोला डांस भी कहा जाता है। और ये जो है ये तुलु कल्चर का एक हिस्सा है। तुलु जो कि एक बहुत ही प्रोमिनेंट कम्युनिटी है Karnataka के अंदर। काफ़ी अच्छे अच्छे तुलु कलाकारों को आप जानते हैं। सुनील शेट्टी तुलु हैं, उसके अलावा शिल्पा शेट्टी तुलु हैं, स्वयं ऐश्वर्या राय भी तुलु हैं। तो काफ़ी सारे जो है तुलु कलाकार हमारे यहाँ बॉलीवुड में भी काम करते हैं और उनका जो अपना कल्चर है उसमें ये नृत्य इस तरह का होता है। इस तरह का कुछ एक उसके पीछे कल्चरल कंटेक्स्ट भी है, मैं बहुत ज़्यादा समझ नहीं पाया। मैं kannada में उसको समझने की कोशिश कर रहा था एक वीडियो के थ्रू, लेकिन मेरी kannada अभी तक बहुत अच्छी हुई नहीं है। मैं कुछ कुछ शब्द इधर उधर से पकड़ पाता हूँ। तो मैं जितना समझ पाया बस वो आपको बता रहा हूँ कि ये कहानी कहीं ना कहीं उस नृत्य से भी जो है जुड़ी हुई है, उसका भी कहीं बड़ा पिविटल रोल है इस फिल्म के अंदर। देखता हूँ किस तरह की फिल्म बन के निकलती है। आशा करता हूँ कि नॉर्थ इंडिया में कम से कम इसे इतने थिएटर तो मिले कि मैं जा कर के देख पाऊँ। मेरे शहर में लग जाए, अगर मेरे एनसीआर में कहीं लग जाती है तो मैं ज़रूर जाके देखने का प्रयत्न करूंगा। मैं sampath raj का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, Anu Prabhakar भी मुझे पसंद है, मैंने उनकी एक आध फिल्में देख रखी हैं। तो जैसा कुछ भी होता है मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में और आगे, लेकिन अभी तो मैं ये बोलना चाहूँगा कि मैं बहुत इंप्रेस्ड हूँ इस पर्टिकुलर टीज़र से, ट्रेलर से, और मैं आशा करता हूं कि आप भी जाकर के इस ट्रेलर को देखेंगे और आपकी क्या प्रतिक्रिया है ये आकर के हमारे यूट्यूब चैनल पर ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जब आपकी प्रतिक्रिया मुझे पता चलती है तब मेरा भी ज्ञान आगे बढ़ता है, क्योंकि मेरा देखने का अपना नज़रिया है, आपका देखने का अपना नज़रिया है। जब आप देख के कोई चीज़ बताते हैं मुझे, कई बार मुझे लोग आकर बताते हैं कि मैंने ये देखा, मुझसे छूट गई होती है। तो आए अवश्य मेरे चैनल पर, Todez पर, और वहां पर आकर के आप मुझे बताएं कि आपने जब इस ट्रेलर को देखा तो आपकी प्रतिक्रिया क्या थी, और मैं आपसे वहां बात भी करूंगा। मिलता हूं आपसे यूट्यूब चैनल पर कमेंट्स के थ्रू और ब्रेक के बाद टेलीविजन के थ्रू। जाइएगा मत कहीं।